एक problem देखते हैं। ये problem में जैसे utility function का कुछ इक्वेशन दिया रहेगा, यहाँ पे क्यू एक्स क्यू वाई दिया गया हुआ है, लेकिन let us suppose कि इक्वेशन कुछ भी हो सकता है, u is equals to x y square, ऐसा भी कुछ इक्वेशन हो सकता है। तो ऐसा जो है वो यूटिलिटी का इक्वेशन दिया जाएगा और एक बजट लाइन का आपको इक्वेशन दिया जाएगा। तो लाइन का इक्वेशन आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में पता ही है क्या होता है, A x plus B y plus C, A x plus B y is equals to C. तो ऐसे फॉर्म में जो है वो आपको बजट लाइन का इक्वेशन दिया रहेगा। अब इस दोनों को जो है वो आपको क्या करना रहेगा कि इसमें unit of equilibrium amount of commodities जो है वो निकालना होगा। जैसे यहाँ पे आपको लिखा गया हुआ है इक्विलिब्रियम अमाउंट ऑफ कमोडिटीज़, यानी कि ये जो बजट लाइन है इस बजट लाइन में क्यू एक्स और क्यू वाई की वैल्यू हमें निकालनी होगी। तो जो नोटेशन है उससे आपको घबराना नहीं है, बस स्टेप्स आपको समझ लेना है कि कैसे करना है और उसी तरह से आपको कोई भी प्रॉब्लम एग्जाम में आएगा तो कर सकते हो। तो देखो स्टैंडर्ड बजट लाइन इक्वेशन जो है वो कुछ ऐसा होता है और उसके बाद जो है वो इसमें पी एक्स जो है वो प्राइस ऑफ एक्स होता है, गुड एक्स, क्यू एक्स होता है quantity of good X, P Y means price of good Y and Q Y means quantity of good Y and M is equals to income. तो ये स्टैंडर्ड नोटेशन होता है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो इक्वेशन है इसमें कौन सा जो है वो टर्म क्या रिप्रेजेंट करता है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो फॉर मैक्सिमाइजिंग इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि जो हमने यहाँ पे इक्वेशन लिखा है बजट लाइन का और जो यूटिलिटी का फंक्शन लिखा है, तो यूटिलिटी का function minus lambda times budget का इक्वेशन, इसको आप समझो, इक्विलिटी, यूटिलिटी का function minus lambda times budget line का इक्वेशन। I hope कितना तक क्लियर होगा। इसको फाइव लिख देंगे और F O C first order condition for optimization करेंगे यहाँ पे, जो कि यहाँ पे किया गया है। और इसमें जो है ये del phi with respect to del Q X एक बार करेंगे, फिर डेल क्यू आई एक बार करेंगे और फिर डेल लैम्डा एक बार करेंगे, क्योंकि तीन वेरिएबल है। तो यहाँ पे जो ये फंक्शन हमने लिखा है ना, इसमें आप देखोगे कि तीन वेरिएबल दिखाई दे रहे हैं, क्यू एक्स, क्यू वाई और लैम्डा। तो तीनों के रिस्पेक्ट में हम लोग पार्शियल डिफ्रेंसिएशन करेंगे और उसको इक्वेट करेंगे जीरो से, फिर हमारे पास तीन इक्वेशन आ जाएगी। तो देखो पहले जो है वो हमने क्या किया कि एक्स से एक्स के टर्म में डिफ्रेंशिएट किया, तो यहाँ से हमें ये वाली इक्वेशन निकल के आ रही है। फिर हमने जो है वो ये वाई के रिस्पेक्ट में किया, वहाँ से हमें ये निकल के आ रही है। और फिर हमने जो है वो लैम्डा के रिस्पेक्ट में किया, तो वहाँ से हमें ये वाली जो है वो निकल के आ रही है। अब इसमें जो है वो क्या करना है कि हमने, हमें जो यहाँ पे क्यू एक्स और क्यू वाई की वैल्यू आई है उसको इसमें पुट कर देना है और उसके बाद हमें जो है वो लैम्डा की लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी। ओके, सो इसमें जो है वो हमने वो किया। अब यहाँ पे देखो कि लैम्डा की वैल्यू आपको निकल के आ गई यहाँ पे पॉइंट फाइव। अब इसके बाद क्या करेंगे कि लैम्डा की वैल्यू हमें निकल के आ गई और क्यू एक्स और क्यू वाई की वैल्यू हमें लैम्डा के रिस्पेक्ट में पता थी। ऊपर में जो है हमने निकाला था क्यू एक्स और क्यू वाई की वैल्यू लैम्डा के रिस्पेक्ट में, तो जब लैम्डा की वैल्यू आ गई तो क्यू एक्स और क्यू वाई की वैल्यू भी आपको आ जाएगी। तो ये जो है वो हमें ऐसे इस प्रॉब्लम को प्रोसीड करना है और फाइनल सोल्यूशन तक आप ऐसे पहुँचोगे। अब इसका चेक क्या है कि चेक जो है वो मैंडेटरी नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ क्योंकि ये जो है वो आप रफ में करके समझ सकते हो। तो इसके लिए जो है वो M R S is equals to P X upon P Y, और इसको जो है वो आप ऐसे भी कर सकते हो कि ये वाला जो पार्ट लिखा गया है ना वो है मेन। ओके, ये del U upon del Q X upon del U upon del Q Y is equals to P X upon P Y. तो यहाँ से जो है वो आपको पी क्यू एक्स और क्यू वाई के लिए जो है वो एक रिलेशन यहाँ पे आ जाएगी। फिर आप उसको बजट लाइन इक्वेशन में पुट करना और आपको क्यू एक्स और क्यू वाई की वैल्यू आ जाएगी, तो फिर उससे भी आपका वैल्यू जो है वो मैच कर रहा होगा। ओके, तो अगर एग्ज़ाम में आप ये वाला स्टेप भूल जाते हो तो आप इसे भी कर सकते हो, लेकिन इसमें आपको जो है वो मीन्स फिफ्टी परसेंट मार्क्स मिलेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जो है वो ये वाला रिलेशन हमने डायरेक्ट यूज़ कर लिया और ये रिलेशन जो है वो डायरेक्ट नहीं आता है इस वजह से। सो आप जो है वो इस स्टेप्स स्टेप टू को जो है वो आप एज अ चेक रखना और ये लिखना नहीं एग्ज़ाम में। मेन अगर आप यहाँ तक सॉल्यूशन ला दे रहे हो तो ये जस्ट चेक के लिए है कि आपका आंसर सही आ रहा है या नहीं। ओके, सो I hope कि आपको ये बात मैंने समझा दिया। ये प्रॉब्लम बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ऐसा प्रॉब्लम को प्रैक्टिस करके ही जाना एग्जाम में।